हेलो हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Ankit Bhati, Rojgar with Ankit channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, memory computer का पार्ट हम memory पढ़ रहे हैं, ठीक है। कंप्यूटर में memory के बारे में हमने जान लिया है कि memory होती क्या है, memory का काम क्या होता है कंप्यूटर के अंदर, वो सब हम जान चुके हैं। लेकिन memory भी कई तरह की होती हैं। RAM ROM तो आपने सुनी होगी खूब अच्छे से, हार्ड डिस्क भी सुनी होगी, वो भी एक प्रकार की memory है। आपने पेन ड्राइव भी सुनी होगी, वो भी एक memory है, क्योंकि सब याददाश्त का काम वो सब करेंगी, ठीक है। तो वही सब यहाँ समझाया गया है कि memory के प्रकार, कौन सी चीज़ किस प्रकार में आएगी, और क्वेश्चन यहाँ से खूब उठेंगे, क्योंकि कल मैं क्वेश्चंस का ही सेशन रखूंगा कि भाई कैसे कैसे क्वेश्चंस memory से आते हैं। तो अगर आपने दोनों दिन की थ्योरी यानी कल की वीडियो और आज की दोनों पढ़ी हैं तो आपको memory के किसी भी क्वेश्चन में दिक्कत नहीं आनी चाहिए। उस हिसाब से हम एक एक टॉपिक क्लियर कर रहे हैं ताकि कोई दिक्कत ही ना रहे कंप्यूटर में। इससे ज़्यादा गहराई से और हम क्या पढ़ेंगे, ठीक है। तो memory के प्रकार, प्राथमिक memory और एक मुख्य memory. प्राथमिक मतलब Primary memory और मेन memory एक ही होती है। Primary memory भी उसी चीज़ को बोलते हैं और मेन memory भी उसी चीज़ को बोलते हैं। एक होती है द्वितीयक memory या secondary memory या ऑक्सिलरी memory यानी सहायक memory. द्वितीयक तो जो प्राइमरी होती है, जिस मेन का मतलब है मुख्य, असली यही है, ये आप अपनी जरूरत के हिसाब से लगा सकते हो सेकेंडरी, ठीक है। तो secondary memory उस टाइप की हो गई है। चलिए, तो प्राथमिक memory क्या होती है, जिसकी कंप्यूटर जिसके बगैर चल ही नहीं सकता। सीपीयू को थोड़ी थोड़ी देर में इस चीज से उठाना पड़ता है। जैसे फिर तो RAM इसी में ही आनी चाहिए, क्योंकि RAM में ही हर चीज computer RAM से ही पूछता है सीपीयू कि भाई क्या पूछना चाह रहा है, लाओ जल्दी डेटा इकट्ठा करके, तो वो ढूंढता है। तो RAM स्लो है तो कंप्यूटर स्लो है, ठीक है। RAM कम है तो कंप्यूटर स्लो रहेगा, ठीक है। RAM ROM दोनों इसी में ही आएंगे। आपने RAM भी सुना है, ROM भी सुना है, दोनों इसी में ही आएंगे मुख्य memory में। फिर ROM क्या होता है वो भी बताने वाला हूं। तो मुख्य memory हमारी दो तरह की, तीन तरह की आप मान सकते हो। एक तो स्थायी memory जिसको हम नॉन वोलेटाइल memory बोलते हैं, एक होती है अस्थायी memory वोलेटाइल memory, ठीक है, और एक होती है कैशे। कैशे बन जाते हैं, क्लियर कैशे आपका मोबाइल में भी ऑप्शन आता है। तो जब बहुत ज़्यादा इकट्ठे हो जाते हैं तो इसका मतलब आपने memory में उसकी में बहुत कूड़ा भर रखा है, उसको साफ कर लो। क्यों? आपको जिस चीज़, देखिए ये क्या करते हैं कैशे मैं आपको बताता हूं। जैसे ही आप कुछ भी चीजें खोजते हो मेमोरी में, कुछ भी करते हो, जैसे भी आपने कोई भी ऐप खोला तो उसका छोटा सा कैशे बन जाएगा मेमोरी के अंदर, क्योंकि जब भी आप उस ऐप को खोलेगे तो बहुत तेज़ी से खुलेगा। पहली बार में थोड़ा लेट खुलेगा, लेकिन जैसे बार बार ज़रूरत पड़ती है तो उसके कैशे बने हुए होते हैं, तो वो मेमोरी एकदम पकड़ लेती है कि भाई ये इसको खोलना चाह रहा है, हमने पिछली बार खोला था तो इसको जल्दी से खोल दीजिए। तो इसकी मेमोरी में वो फीड हो जाता है कैसे खोलना है। अगर ये कैसे क्लियर कर दोगे तो फिर वो देखेगा स्पीड तो मतलब मेमोरी का स्टोरेज तो बढ़ जाएगा, क्योंकि इसने भी बहुत जगह घेर रखी है, लेकिन वो थोड़ा सा स्लो खोलेगा। लेकिन आपको किसी ऐप की एक बार ही ज़रूरत पड़ी थी, मान लीजिए ज़रूरी क्लियर करने क्यों ज़रूरी है, किसी ऐप की एक ही बार ज़रूरत पड़ी थी, ठीक है, आपने वो कभी खोला होगा तो वो भी कैशे में पड़ा हुआ होगा, उसने जगह घेर रखी होगी, इसलिए क्लियर कैशे कर देते हैं। अब जिसकी ज़रूरत पड़ेगी अपने आप बना लेगा थोड़ी देर में, ठीक है, तो इसलिए क्लियर कैशे करना जरूरी हो जाता है। चलिए, तो कैश जो है हम समझ गए क्या होता है। तो मेमोरी जिस चीज़ को भी खोलती है उसका कहीं ना कहीं छोटा मोटा हिस्सा रख लेते हैं ये कैशे अपने अंदर, ताकि उस ऐप को जल्दी से फिर से खोल सके, ठीक है, ये होता है बस कैसे। अब स्थायी और अस्थायी, नॉन वैलेटाइल और वैलेटाइल। ये जो नॉन वैलेटाइल होती है मतलब स्थायी मेमोरी होती है, ठीक है, नॉन वैलेटाइल मतलब स्थायी। तो जो आप ये समझ लीजिए, वॉलेटाइल का मतलब होता है मिटने योग्य, खत्म होने योग्य, खत्म हो जाए। वॉलेटाइल का मतलब जो नष्ट हो सके, नॉन वॉलेटाइल जो नष्ट ना हो सके। ये क्या है कि ये रोम, इसको स्पेशली पढ़ सकते हो, इसमें सिर्फ रोम पढ़ो, रोम। स्थायी मेमोरी को समझिए रोम। रोम का मतलब होता है रीड ओनली मेमोरी। जो कंप्यूटर में एक बार डेटा फीड होके आया है, जो एक बार डेटा फीड होके आया है, आप उसको चेंज नहीं कर सकते, जिस भी डेटा को, ठीक है, जो मेमोरी उसमें फीड होके आई है उसको अगर आप चेंज नहीं कर सकते हो, जो भी उसके फीचर्स हैं वही लिखे मिलेंगे हमेशा, ठीक है। तो जो कंप्यूटर के भाई कौन सा मॉडल है, कैसा है, इस टाइप के जो होते हैं वो हमेशा उसमें फीड रहते हैं, उसको मिटाया नहीं जा सकता, उसको नष्ट नहीं किया जा सकता। कंप्यूटर को कितनी बार स्विच ऑफ करो, कितनी बार ऑन करो, कितनी बार रिस्टार्ट करो, रोम एज इट इज रहेगी। इसलिए इसको बोलते हैं नॉन वैलेटाइल मेमोरी, ठीक है, कि ये मिट नहीं सकता, डाटा खत्म नहीं हो सकता। जो नष्ट हो सके वो वॉलेटाइल, जो नष्ट ना होता हो वो नॉन वॉलेटाइल, ठीक है। बात करते हैं अस्थायी मेमोरी की, तो ये भी क्या है, RAM. इसको समझ सकते हो वैलेटाइल। RAM किस तरह की मेमोरी है तो आपको समझना पड़ेगा वॉलेटाइल मेमोरी।
और अगर पूछे रोम किस तरह की मेमोरी है, नॉन वोलेटाइल मेमोरी। और ये दोनों किसके पार्ट हैं? मेन मेमोरी के, यानी Primary memory के। Primary memory में दोनों ही चीज चाहिए, रोम तो होता ही है, RAM भी चाहिए, दोनों से ही काम चलता है। ठीक है, इनके बगैर कंप्यूटर को चलाना नामुमकिन है। चलिए, तो RAM गति तीव्र व धीमी करती है, गति तीव्र व धीमी करती है, RAM से ही होते हैं कि सिस्टम स्लो है या फास्ट है, तो इसका काम RAM का यही होता है। और कंप्यूटर बंद करने से डेटा नष्ट हो जाता है। ठीक है, अचानक बंद करने से जो भी चीज आप कर रहे थे, जो भी आप कर रहे थे, आपने वो सेव नहीं किया तो वो नष्ट हो जाएगा। अगर कंप्यूटर लाइट भग गई, यूपीएस नहीं लगा हुआ है, कंप्यूटर बंद हुआ, तो वो सारा काम खत्म है, मेमोरी RAM उसको रखेगी नहीं। ठीक है, तो उसको कहेंगे डेटा नष्ट हो गया है। ठीक है, RAM आप क्या खोज रहे थे, आप सोच के देखो कि आपने RAM में ही तो गया वो कि आपने ये ऐप खोला हुआ है या मोबाइल है, आपने ये ऐप खोला हुआ, आप काम कर रहे हो उस पर, उस ऐप पर व्हाट्सअप चला रहे हो या कुछ भी कर रहे हो, अचानक बैटरी डाउन हो गई मोबाइल की, आपने चार्ज किया, क्या व्हाट्सअप वहीं से खुला हुआ मिलेगा आपको? नहीं, एकदम शुरुआत से मोबाइल चालू होगा, क्योंकि RAM नहीं रखती, नष्ट हो जाता है वो डेटा जो भी आप कर रहे होंगे। ठीक है, तो इसको बोलते हैं। तो RAM का मतलब समझ में आ गया क्या है, कि ये वॉलेटाइल क्यों है, वो बात समझ में आ गई, क्योंकि इसका डेटा नष्ट हो जाता है अचानक से बंद हो जाए तो, और इसका वो हमेशा ही रहेगा। ठीक है, अब रोम और कैशे या जो मतलब वॉलेटाइल, नॉन वॉलेटाइल, कैशे, तीनों बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी। और वो जो द्वितीयक मेमोरी है या सहायक मेमोरी है वो क्या होती है, तो द्वितीयक मेमोरी और सहायक मेमोरी हो जाएंगी कि जो आप हार्ड डिस्क यूज करते हैं, आप पेन ड्राइव यूज करते हैं, आप मैग्नेटिक टेप जो कैसेट आती थी पहले वीसीआर वगैरह की या गाने सुनने वाली, सीडी यूज़ करते हैं, डीवीडी यूज़ करते हैं, फ्लॉपी ड्राइव यूज़ करते हैं। अब तो फ्लॉपी चलती ही नहीं है, पतली सी एक चिप वो होती थी, ठीक है, दो ढाई इंची की, उसको डाल देते थे उसमें। ठीक है, पुराने एक सिस्टम में मिल जाएगा उसका स्पेस भी कि भाई इसमें डाल सकते हो। तो ये सब जो होते हैं, इन सबको हम बोल सकते हैं ऑक्सिलरी मेमोरी, मतलब सहायक मेमोरी। कंप्यूटर का स्पेस बढ़ाना है तो इसको लगा देंगे। और इनको, इनको किस लिए यूज किया जाता है कि ये डेटा हमारे कंप्यूटर में इतनी मेमोरी नहीं है, हमारे कंप्यूटर में अपनी हार्ड डिस्क है वो इतनी नहीं है, या हमें ये अलग रखनी है, हमें सेव रखना है डाटा, हमें कभी भी इसकी जरूरत पड़ सकती है पर अब जरूरत नहीं है, तो इनको इसमें ले लिया जाता है और अलग रख देते हैं। तो ये स्थायी मेमोरी का काम करते हैं, मतलब रोम का काम करते हैं। एक प्रकार से आप इनको रोम का हिस्सा भी कह सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये स्थायी मेमोरी है, ये नष्ट नहीं होगा इनमें डेटा। बंद कर लो सिस्टम को, कुछ भी कर लो, तो ये नॉन वोलेटाइल मेमोरी का काम करते हैं। बात समझ में आ गई, ठीक है। लेकिन ये ऑक्सिलरी है, इनके बगैर इनको निकालो, लगाओ, मिटाओ डाटा को, कितनी बार कुछ भी करो, कोई फर्क नहीं पड़ता। बात समझ में आ रही है? तो इनको ये सब लोग जानते होंगे, इनका नाम हार्ड डिस्क क्या होती है सबको पता है, कंप्यूटर में लगी रहती है, स्टोरेज का काम करती है, सब स्टोरेज के लिए है। मैग्नेटिक टेप वही कैसेट, गाने भर लो निकाल लो वो सब। सीडी ROM कॉम्पैक्ट डिस्क पूछ लिया जाता है इसका full form, compact disc read only memory. Floppy disk ये भी यही काम करती है, पेन ड्राइव ये भी यही काम करती है, डीवीडी डिजिटल वीडियो डिस्क, इसका दूसरा नाम भी है digital versatile disc, V for versatile भी है, वी फॉर वीडियो भी है, तो डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क भी बोल सकते हैं, डिजिटल वीडियो डिस्क भी बोल सकते हैं, डीवीडी ROM, ठीक है। चलिए, तो ये बातें तो सारी समझ में आ गई, इनको तो अब मैं ज़्यादा पढ़ाऊंगा नहीं, अब मैं आपको इनको पढ़ाने वाला हूँ। स्थायी मेमोरी को बहुत अच्छे से, रोम को बहुत अच्छे से, RAM का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, random access memory, random access memory, तो ये भी फुल फॉर्म जरूरी है। रैंडम एक्सेस मेमोरी कौन सी मेमोरी है? वॉलेटाइल मेमोरी, ठीक है। नॉन वॉलेटाइल मेमोरी है रोम, जिसका डेटा मिटाया ही नहीं जा सकता, वहां पे लिखी हुई है। प्राथमिक मेमोरी की परिभाषा सारी, यह डेटा को प्रोसेस करने में सीपीयू की सहायता करती है, बिल्कुल, यह डेटा को तीव्रता से निर्देश करती है, वही सब बताया था मैंने उसको। एक तो प्रोसेस करने में सीपीयू की हेल्प करेगी प्राथमिक मेमोरी, और डेटा को तीव्रता से निर्देशित करेगी भाई जल्दी से, तो RAM का ही काम होता है वो, बिल्कुल सही है। आगे हम रोम के बारे में पढ़ते हैं। रोम का फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी, ऐसा डेटा जिसे सिर्फ पढ़ा जा सकता है, नष्ट या बदला नहीं जा सकता, वही सब लिखा जाता है, ठीक है। इसलिए रोम एक नॉन वोलेटाइल मेमोरी है, यह मदरबोर्ड के ठीक ऊपर लगी हुई होती है, जिसमें सिलिकॉन की चिप। अगर आपसे कोई पूछे कि सिलिकॉन की कौन सी चीज बनी हुई होती है, तो सिलिकॉन की यही दोनों मेमोरी बनी हुई होती है, ठीक है। सिलिकॉन कंप्यूटर में जरूरत होती है ना सिलिकॉन की, वो इसलिए ही होती है। सिलिकॉन वैली भी हमारी कहां पर?
बेंगलोर में, बिल्कुल सही है। यह मदरबोर्ड के ऊपर लगी एक सिलिकॉन चिप होती है। कंप्यूटर को अचानक बंद करने से रोम का डेटा नष्ट नहीं होता, इसलिए इसको हम बोलते हैं नॉन वैलेटाइल मेमोरी। ठीक है, रोम में उपस्थित प्रोग्राम को BIOS, बायोस बोलते हैं। विंडो नहीं होती, बायोस, नहीं तो विंडो तो उठ जाएगी नष्ट करने से थोड़ी बहुत देर में, लेकिन बायोस कभी खत्म नहीं होता। ठीक है, विंडो चाहे आप कितनी बार डालें कितनी बार ना डालें, बायोस कभी खत्म नहीं होगा। ये क्या होता है? Basic input output system. BIOS का फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए, इनपुट आउटपुट सिस्टम। जानते हैं इनपुट आउटपुट क्या होता है? ठीक है, बेसिक वाला ये हमेशा रोम ही रहेगी। ठीक है, चलिए अब रोम कितने तरह की होती है, यहां पे समझाया हुआ है कि रोम कितने तरह की होती है। ROM, PROM, E PROM, E E PROM. जो रोम होती है ये तो बायोस हो गया, इसका डेटा कभी नष्ट नहीं हो सकता, एक बार जो फीड हो गया वही रहेगा, ये बदला भी नहीं जा सकता, नष्ट भी नहीं किया जा सकता। प्रोम क्या है? प्रोम रोम ही है, रोम जो पार्ट है वो प्रोम ही है, आप ऐसे समझ लीजिएगा। ऐसे कहिएगा कि ये जो प्रोम है ये एक पार्ट है रोम का ही, अर्थात प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, एक बार प्रोग्राम करने के बाद बदल नहीं सकते, तो रोम ही ये चीज है। ठीक है, अगर हम ई प्रोम बोलें, ई प्रोम क्या है? Erasable programmable read only memory. Erasable programmable read only memory, मतलब इरेज माने क्या होता है? इरेजर आप सुनते होंगे बच्चों की रबड़, तो वही है कि ये मिटाने योग्य है, मतलब मिट सकता है, इसका डेटा मिट सकता है बिल्कुल, लेकिन इतनी आसानी से नहीं, पराबैंगनी किरणों की हेल्प से इसका डेटा मिट जाता है, इसलिए इसको ई प्रॉम बोलते हैं। इरेजेबल, लेकिन इरेजेबल आसानी से नहीं, पराबैंगनी अल्ट्रावायलेट रेज से इसका डेटा बदला जा सकता है और बार-बार नष्ट करके दोहराई जा सकती है ये प्रोसेस, लेकिन अल्ट्रावायलेट रेज चाहिए। ठीक है, इसलिए इसका नाम है erasable programmable read only memory. ठीक है, अब आगे ई ई प्रॉम है। ई ई प्रॉम तो ये इलेक्ट्रिकली इरेजेबल, ऊपर था खाली इरेजेबल, अगर इरेजेबल आए तो पराबैंगनी किरणों से, और अगर इलेक्ट्रिकली इरेजेबल आए तो वो इलेक्ट्रिकली भी इरेज किया जा सकता है, वही सब लिखा हुआ है। विद्युत पल्स की सहायता से प्रोग्रामिंग की प्रोसेस बार-बार दोहराई जा सकती है, तो ये आसान होती है ई प्रोम को बदलना डेटा। तो मतलब इरेज करने का मतलब है डेटा बदला जा सकता है, मैंने बोला ना रोम में डेटा नहीं बदल सकते, लेकिन ई प्रोम का बदला जा सकता है इलेक्ट्रिक पल्स की मदद से।
E-PROM का अल्ट्रावायलेट की रेज की मदद से, और प्रोम का बदला ही नहीं जा सकता एक बार प्रोग्राम करने के बाद। ठीक है, तीनों बातें समझ में आ गई हैं। ये सब किसके पार्ट है? रोम के पार्ट है। ठीक है, चलिए, उम्मीद है भाई आपको रोम का यह हिस्सा क्लियर हो गया होगा। इतने ज़्यादा से गहराई से नहीं उठाएगा क्वेश्चन, हालांकि गहराई तो इतनी होती है कि भाई आदमी चार साल बीटेक करता है कंप्यूटर साइंस में और इसी चीज़ को ही तो पढ़ता रहता है। अब वो चार साल में कितना कुछ सीखा होगा, हमें उतना तो नहीं सीखना है। ठीक है, तो फिर भी हमने कोशिश कर रहे हैं कि कुछ छुटे ना मेन बात, तो ये सब वही मेन बातें हैं। ठीक है, चलिए <clears throat> तो भाई अब मेमोरी से क्वेश्चंस कैसे कैसे उठेंगे ये मैं आपको कल बताऊंगा।